एक समय की बात है एक गरीब किसान का बेटा था जिसका नाम सचिन था सचिन एक डयालू और अच्छा लड़का था वो हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए तयार रहता था एक दिन सचिन जंगल में घूम रहा था तब उसने देखा कि एक पेड सूख रहा है पेड ने सचि के दिनों तक पेड को पानी देता रहा आखिरकार पेड को पानी मिल गया और वह ठीक हो गया सचिन को पेड पर बहुत ही खुसी हुई उसने सोचा कि अगर वह एक पेड को बचा सकता है तो वह कई पेडों को बचा सकता है इसलिए सचिन ने जंगल में एक पेड लगाने का फैसला किया, उसने एक छोता सा पेड लगाया और उसे पानी दिया, सचिन ने हर दिन पेड की देखवाल की, उसने उसे पानी दिया, उसे खात दी और कीटों से बचाया, धेरे धेरे पेड बड़ा हुआ और मजबूत हो गया, सचिन ने एक और पेड लगाया, फिर दूसरा पिर पेड लगाया फिर तीसरा पेड लगाया उस्में जंगल में कई पेड लगाए सचिन के परियासों से जंगल फिर फिर हरा-ब्रा हो गया। सचिन के बारे में जल्दी सभी को पता चल गया, उसे पेल लगाने वाला लड़का कहने लगे, सचिन को अपने काम पर बहुत ही गर्व हुआ, वह जानता था कि वह दुनिया को एक बहुतर जगा बना रहा, एक दिन एक राजकुमार जंगल में घूम रहा था, राजकुमार क हो सचिन के मेहनत और समरपड़ पर बहुत ही खोस हुआ, उसने सचिन को एक पुरुसकार दिया और उसे जंगल का रक्षक नहीं उप्त किया, सचिन ने जंगल का रक्षक बनने के बाद भी पेल लगाना जारी डगा, उसने जंगल में कई पेल लगाए, सचिन के परियासों से जंगल एक सुरक्षित और सौस्ट जगा बन गए इस कहानी से यह सीख मिलती है हमें सिखाती है कि छोटी से छोटी चीजें भी बड़ा बदलाव ला सकती है अगर हम सभी सचिन की तरह पीड़ लगाने का काम करें तो हम दुनिया को एक बहतर जगा बना सकते हैं छोटी से चीजें भी बड़ा बदलाव ला सकते हैं हमें पर्यावरण की रक्षा करने चाहिए हमें दूसरों की मदद करने चाहिए थैंक्यू धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हैं जयवाद